हे गाइस, मैं हूँ सीमा और DAAWAT चैनल पर आप सभी लोगों का मैं बहुत बहुत दिल से स्वागत करती हूँ। आज हम लोग बनाएंगे हाफ के जी का परफेक्ट मेजरमेंट के साथ केक। जी हाँ, बहुत सारे लोगों को या बिगनर्स को प्रॉब्लम्स आती है, हाफ के जी का केक बनाना है तो हमें सारी चीज़ें कितनी लेनी है, जैसे कि आधा किलो के केक के लिए कौन सा टिन लेना है, प्रीमिक्स कितना लेना है, कितनी क्रीम लेनी है, या जो नीचे का बोर्ड होता है केक रखने का वो कितने इंचेस का लेना है, और हाफ के जी के केक के लिए प्राइस भी कितनी होनी चाहिए। इस तरह के छोटे-छोटे सवाल लेकिन बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूजन वाले जो सवाल है उसी के सारे जवाब मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले गाइस, अगर आपको आधा किलो का परफेक्ट मेजरमेंट वाला केक बनाना है ना, तो आपको मैं आज टिन से लेकर सारी चीज़ें कितनी लेनी है, कैसी लेनी है वो बताऊंगी। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको जो टिन लेना है वो लेना है छः इंच का या साढ़े पाँच इंच का भी आप लोग आधा किलो का केक बनाने के लिए टिन ले सकते हैं। तो आपको किसी भी तरह का स्टील का डब्बा या एल्यूमिनियम का मोल्ड लेना है और उसका जो डायमीटर है गाइज, एक साइड से दूसरी साइड तक का जो मेजरमेंट है वो आपका होना चाहिए साढ़े पाँच इंच या छः इंच। तो आपका आधा किलो का केक इसमें आराम से बन जाता है। इसके बाद अगर आपको आधा किलो का परफेक्ट मेजरमेंट लेना है प्रीमिक्स का, तो आपको प्रीमिक्स लेना होगा यहाँ पर 200 ग्राम, वज़न से आपको 200 ग्राम लेना है। और अगर आप कप से मेजरमेंट्स लेते हैं और आपका कप अगर एक कप 200 एम एल का है तो आपको लेना होगा डेढ़ कप प्रीमिक्स। आपका कप अगर 240 एम एल का होगा तो आपको एक कप या सवा कप आप प्रीमिक्स ले सकते हैं। 250 एम एल का अगर आपका कप है तो आपको एक कप और एक या दो टेबल स्पून के करीब आपको ये प्रीमिक्स लेना होगा। तो आपको इस तरह से सारे मेजरमेंट्स लेने हैं। मैंने तीनों कप से यहाँ पर आपको ये मेजरमेंट्स बताए हैं गाइस। तो आपके पास तीनों में से किसी भी एम एल का या कितने भी एम एल का कप है तो आप मेजरमेंट्स ले सकते हैं। तो इसके बाद हमने इसमें दो चम्मच तेल डाल दिया है, नॉर्मल दो टीस्पून के करीब, या नॉर्मल हमारा जो घर का स्टील का चम्मच होता है इसके हिसाब से। और इसमें हम लोग थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर इसका स्मूथ बैटर तैयार कर लेंगे। ये सारी प्रोसीजर तो आपको पता ही है कि आपको इसका बैटर किस तरह से तैयार करना है। तो मैं इसका बैटर पहले तैयार कर लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पर इस तरह से रिबन कंसिस्टेंसी वाला बैटर तैयार किया है। इतनी क्वांटिटी हमारे 200 ग्राम के प्रीमिक्स से तैयार हो जाती है और इसे मुझे तैयार करने में पानी लगा है सिर्फ थ्री फोर्थ कप। अलग-अलग कंपनी का, अलग-अलग ब्रांड्स का जो प्रीमिक्स होता है उसे अलग-अलग क्वांटिटी में पानी भी लगता है। तो इसके बाद आप जिस भी फ्लेवर का केक बनाना चाहते हैं उस तरह का एसेंस आपको इसमें डालना होगा। तो मैंने यहाँ पर हाफ टी स्पून के करीब ये वेनिला एसेंस इसमें डाल दिया है, क्योंकि आज मैं बनाने जा रही हूँ वेनिला फ्लेवर का ये केक। तो चलिए बैटर हमारा बिल्कुल तैयार है। अब हम लोग हमारा जो छः इंच का टिन है ना उसमें सारा बैटर डाल देते हैं।
तो बैटर डालने के बाद हमेशा की तरह आपको इसे दो से तीन बार टैप करना है ताकि केक हमारा इवन और अच्छी तरीके से फूल जाए। और आधा किलो का केक अगर आप बनाने जा रहे हैं तो इसे आपको किसी भी बर्तन को, कुकर को या पतीले को 10 मिनट तक प्रीहीट करना है लो फ्लेम पर और इसे ढककर बेक होने देना है 35 से 40 मिनट तक। आधा किलो का केक 35 से 40 मिनट में आराम से तैयार हो जाता है लो फ्लेम पर। तो यहाँ पर पूरे 35 मिनट होने के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ हमारा स्पॉन्ज कितनी अच्छी तरीके से तैयार हुआ है। तो इसमें हम लोग टूथपिक डालकर चेक कर लेंगे गाइस। तो यहाँ पर अगर हम लोग इसे व्हिप क्रीम से आइसिंग करते हैं, डेकोरेशन करते हैं तो हमारा आधा किलो का केक तैयार हो जाता है। लेकिन इसे डेकोरेट करने के लिए या आइसिंग करने के लिए कितनी व्हिप क्रीम लगेगी वो भी मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ। तब तक हम लोग यहाँ पर ये जो स्पॉन्ज है इसे बाहर निकाल कर पूरी तरह से ठंडा कर लेते हैं और तब तक हमारे केक के लिए जो लगने वाली व्हिपिंग क्रीम है वो भी तैयार कर लेते हैं। तो बहुत सारे लोगों को ये भी सवाल होते हैं कि आधा किलो के केक के लिए कितनी व्हिपिंग क्रीम लगेगी। तो एक सिंपल सा फंडा याद रखिए गाइज, जितने भी किलो का या जितना केक आप बनाने जा रहे हो उसके लिए जितना प्रीमिक्स आप लेते हो ना, उतनी ही आपको लेनी है व्हिपिंग क्रीम। तो यहाँ पर हमने डेढ़ कप के करीब प्रीमिक्स लिया था, तो इसीलिए हमने यहाँ पर ली है डेढ़ कप ये व्हिपिंग क्रीम। आपका डेकोरेशन अगर थोड़ा सा ज़्यादा है तो आप थोड़ी सी एक या दो चम्मच ज़्यादा भी ले सकते हैं, अगर थोड़ा सा कम है तो थोड़ी सी कम भी ले सकते हैं। इससे वज़न में या आधा किलो के केक में ज़्यादा फ़र्क नहीं आता है। अब हम लोग इलेक्ट्रिक बीटर से इस क्रीम को व्हिप कर लेते हैं। तो यहाँ पर पूरी तरीके से व्हिप करने के बाद हमारी जो क्रीम है वो क्वांटिटी में इतनी बन जाती है और इससे हम लोग हमारा केक आराम से डेकोरेट कर सकते हैं। अब केक ठंडा होने के बाद केक के नीचे का जो येलो कलर का केक बोर्ड या केक शीट आपको दिख रही है वो आपको कितनी लेनी है, ये भी बहुत सारे लोगों के सवाल है। तो आपको वो लेनी है गाइस, केक जितना है आपका उससे एक इंच बड़ी। तो हमारा केक है अभी छः इंच का, तो आपको लेनी होगी सात इंच की। अगर आपका केक सात इंच का है, सात इंच का अगर आपने टिन लिया है तो आपकी शीट या बोर्ड होगा आठ इंच का। इस तरह से आप लोग हर केक का मेजरमेंट ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने छः इंच का ये टिन लिया था, इसीलिए जो बोर्ड या शीट है वो मैंने ली है सात इंच की। सात इंच की जो केक की शीट होती है उसके ऊपर आधा किलो का केक आराम से बैठ जाता है और उसके साइड्स में थोड़ी सी पकड़ने के लिए जगह भी बच जाती है। अगर आपको बॉर्डर की लाइन थोड़ी सी बड़ी भी बनानी है, डेकोरेशन करना है, तो वो भी आप लोग आराम से बना सकते हैं।
अब रही बात इस केक के प्राइस की, तो आपका जो केक है उसके फ्लेवर के ऊपर इस केक की जो कीमत या प्राइस है वो डिपेंड होती है। वैसे तो आप इसे जैसे नॉर्मल फ्लेवर्स होते हैं वो ढाई सौ या तीन सौ रुपये के बीच में बेच सकते हैं। ऊपर का जो डेकोरेशन है गाइस वो आप अपने हिसाब से अपनी चॉइस के अनुसार कर सकते हैं।
तो इस तरह से आज मैंने आपको आधा किलो के केक बनाने के लिए कितना प्रीमिक्स लेना है, कितना पानी लेना है, कितनी व्हिपिंग क्रीम, कौन सा टिन और कौन सी बोर्ड या कौन सी शीट आपको यूज़ करनी है, वो भी सारी छोटी-छोटी बातें बता दी है। तो आपको वीडियो आई होप अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और DAAWAT चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए गाइज, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ या नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care.